राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों और बंधुओं, आज मैं आपके लिए लाई हूँ रुद्राष्टकम, भगवान शिव जी का स्तोत्र। बंधुओं, वैसाख मास में सोमवार के दिन रुद्राष्टकम का स्तोत्र हिंदी सहित सुनने से आपको राजयोग की प्राप्ति होगी। बोलो शिव शंकर भोलेनाथ की जय। बंधुओं, यदि आपने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करें ताकि आप हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकें। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। नमामि शमीशान निर्वाण रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्म वेद स्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकाश आकाश वासम भजेहम। हे मोक्ष स्वरूप विभु व्यापक ब्रह्म और वेद स्वरूप ईशान दिशा के ईश्वर तथा सबके स्वामी श्री शिव जी, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। निज स्वरूप में स्थित गुणों से रहित, भेद रहित, इच्छा रहित, चेतन आकाश रूप एवं आकाश को ही वस्त्र रूप में धारण करने वाले दिगंबर आपको मैं भजता हूँ। निराकार ओमकार मूलम तुरियम गिरा ज्ञान गोतीत मीशम गिरीशम करालम महाकाल कालम कृपालम गुनागार संसार पारम नतोहम। निराकार ओमकार के मूल तुरीय वाणी ज्ञान और इंद्रियों से परे कैलाशपति विकराल महाकाल के भी काल कृपालु गुणों के धाम संसार से परे आप परमेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ। तो तुषाराद्रि संकाश गोरम गंभीरम मनोभूत कोटि प्रभाश्री शरीरम सफुर्मौली कल्लोलिनी चारु गंगा लसद भाल बालेंदु कंठे भुजंगा। जो हिमाचल के समान गौर वरन और गंभीर हैं, जिनके शरीर में करोड़ों काम देवियों की ज्योति एवं शोभा है, जिनके सिर पर सुंदर नदी गंगा जी विराजमान है, जिनके ललाट पर द्वितीय का चंद्रमा और गले में सर्प सुशोभित है।
चलत कुंडलम भ्रू सुनेत्रम विशालम प्रसन्नाननम नीलकंठम दयालम मृगाधीश चर्मांबरम मुंडमालम प्रियम शंकरम सर्वनाथम भजामि। जिनके कानों में कुंडल हिल रहे हैं, सुंदर भ्रिकुटी विशाल नेत्र हैं, जो प्रसन्न मुख, नीलकंठ और दयालु हैं, सिंह चरम का वस्त्र धारण किए और मुंडमाला पहने हैं, उन सब के प्यारे और सब के नाथ श्री शंकर को मैं भजता हूँ। प्रचंडम प्रकष्ठम प्रगल्भम परेशम अखंडम अजम भानुकोटि प्रकाशम त्रैशूल निर्मूलनम शूलपाणिम भजेहम भवानी पतिम भावगम्यम। प्रचंड, श्रेष्ठ, तेजस्वी, परमेश्वर, अखंड, अजन्मा, करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाश वाले, तीनों प्रकार के शूलों को निर्मूल करने वाले, हाथ में त्रिशूल धारण किए भाव के द्वारा प्राप्त होने वाले भवानी के पति श्री शंकर जी को मैं भजता हूँ। कलातीत कल्याण कल्पांतकारी सदा सज्जन आनंद दाता पुरारी चिदानंद संदोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। कलाओं से परे कल्याण स्वरूप कल्प का अंत करने वाले, सज्जनों को सदा आनंद देने वाले, त्रिपुर के शत्रु सचिदानंद घन, मोह को हरने वाले, मन को मंथने वाले, कामदेव के शत्रु, हे प्रभो प्रसन्न हो जाइए, प्रसन्न हो जाइए। न यावद उमानाथ पादारविंदम भजन्तीह लोके परे वा नराणाम न तावत् सुखम शांति संताप नाशम प्रसीद प्रभो सर्वभूत अधिवासम। जब तक पार्वती के पति आपके चरण कमलों को मनुष्य नहीं भजते, तब तक उन्हें ना तो इहलोक और ना परलोक में सुख शांति मिलती है, ना उनके तापों का नाश होता है। अतः हे समस्त जीवों के अंदर निवास करने वाले प्रभो, प्रसन्न हो जाइए। ना जानामि योगम जपम नैव पूजाम न तोहम सदा सर्वदा शंभु तुभ्यम। जरा जन्म दुखोग प्यमानम प्रभो पाहि आपन नमामि शंभो। मैं ना तो योग जानता हूँ, ना जप, ना पूजा। हे शंभो, मैं तो सदा सर्वदा आपको ही नमस्कार करता हूँ। हे प्रभु, बुढ़ापा तथा जन्म के दुख समूहों से जलते हुए मुझ दुखी की दुख से रक्षा कीजिए। हे ईश्वर, हे शंभो, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। रुद्राष्टकम इदं प्रोक्तम विप्रेण हरतोषये ये पठन्ति नरा भक्त्या तेषां शंभु प्रसीदति। भगवान रुद्र की स्तुति का यह अष्टक उन शंकर जी की तुष्टि के लिए ब्राह्मण द्वारा कहा गया। जो मनुष्य इसे भक्ति पूर्वक पढ़ते हैं उन पर भगवान शंभु प्रसन्न होते हैं। श्री शिव षड अक्षर stotram. ओमकारम बिंदु संयुक्तम नित्यं ध्यायन्ति योगिना कामदं मोक्षदं चैव ओमकाराय नमो नमः। नमन्ति ऋषयो देवा नमस्ते अप्सरसारंग अंगना नरा नमन्ति देवेशं नकाराय नमो नमः। महादेवं महात्मानं महाध्यायं परायणं महापापहरं देवं मकाराय नमो नमः। शिवं शान्तं जगन्नाथं लोक अनुग्रह कारकं शिवं एकपदं नित्यं शिकाराय नमो नमः। वाहनं वृषभो यस्य वासुकी कंठभूषणं वामे शक्तिधरं देवं वकाराय नमो नमः। यत्र यत्र स्थितो देव सर्वव्यापी महेश्वर यो गुरु सर्वदेवानां यकाराय नमो नमः। षड् अक्षरम इदं स्तोत्रं च पठेन shiv सन्निधौ शिवलोके मवाप्नोति शिवेन सह मोदते। इति श्री shiv षड अक्षर stotram संपूर्णम। बोलो shiv शंकर भोलेनाथ की जय, माँ पार्वती की जय। बंधुओं, यदि आप वैसाख मास में भगवान shiv के इस स्तोत्र को आज सुनने के बाद प्रतिदिन सुनते हैं, निश्चित है आपको राजयोग की प्राप्ति होगी ही। बंधुओं, भगवान shiv अपने भक्तों पर अपनी अनुकंपा बनाए रखते हैं। जो भगवान shiv को, भगवान विष्णु को भजते हैं, उन पर प्रभु की कृपा बरसने लगती है।
बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।